हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी स्वीट गुलगुला। ये वीडियो अलबेदा जुम्मा से एक दिन पहले की है। मैं इफ्तारी में बनाने जा रही हूँ गुलगुला। थोड़ा सा वीडियो लेट हो गया क्योंकि मेरी थोड़ी सी तबीयत बीच बीच में ख़राब हो जाती है। आप तो जानती हो प्रेगनेंसी में थोड़ा सा थकान हो जाता है, उसी में सारा काम करना होता है, तो वीडियो एडिट मैं कर नहीं पाई, तो थोड़ा सा लेट हो गया। तो यहाँ पे मैं गुलगुले का बैटर तैयार कर रही हूँ। एक कटोरी मैंने चीनी, एक कटोरी पानी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। उसके अंदर उसी कटोरी से दो कटोरी मैंने गेहूं का आटा लेकर अच्छे से मिक्स किया। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर लिया है, मतलब दो कटोरी मैंने इसके अंदर पानी डाला है, एक कटोरी चीनी और दो कटोरी गेहूँ का आटा मिक्स करके हमने दस मिनट के लिए रख देना है। उसके बाद मैं यहाँ पे आलू बॉईल कर रही हूँ क्योंकि उसके साथ मैं बनाने वाली थी बहुत ही टेस्टी स्ट्रीट स्टाइल क्रिस्पी वाली aloo tikki chaat. तो यहाँ पे मैंने आलू को भी बॉईल करने के लिए रख दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे प्याज छील के उसको बिल्कुल बारीक बारीक कट कर रही हूँ। उसके बाद बनाएंगे हरी वाली चटनी, जो बिल्कुल रेडी वाले जो भैया होते हैं ना वो बनाते हैं, उनकी जो चटनी है वो काली नहीं पड़ती। तो मैंने धनिया पत्ता ले लिया है, लहसुन और हरी मिर्च, थोड़ा सा जीरा पाउडर ले लिया है, थोड़ा सा पानी डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डालकर इसको हमने पीस लेना है। इसके अंदर एक चीज़ डालने से जो हमारी चटनी है बिल्कुल काली नहीं पड़ती है, तो आप ज़रूर देखिएगा इसको। तो यहाँ पे देखिए मैंने चटनी को अच्छे से पीस लिया है। पीस के हमने एक बोल में निकाल लेना है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे कितने भी समय तक रखोगे ये काली नहीं पड़ेगी। इसके अंदर हमने बस दही डाल देना है आधा कटोरी और इसको अच्छे से फेंट लेना है। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। इसको हमने साइड में रख देंगे और यहाँ पे जो हमारा आलू है वो भी अच्छे से उबल चुका है, तो उसको हमने पानी से अलग कर देना है और इसको आलू को हमने पहले ठंडा कर लेना है। यहाँ देखिए सारे आलू उबल चुके हैं, आलू को ठंडा कर लेंगे। और मैं यहाँ पे गुलगुला फ्राई करने के लिए तेल को गर्म कर रही हूँ। तेल को हमने मीडियम गरम कर लेना है और उसके बाद हमने ले लेना है गुलगुले का जो बैटर हमने तैयार किया था वो ले लेंगे और उसको हमने दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से हाथों से फेंट लेना है। देखिए जैसे मैं फेंट रही हूँ। उसके बाद हमने थोड़ा थोड़ा ड्रॉप तेल के अंदर डाल देना है। देखिए बिल्कुल ऐसे ही डालना है और ये अपने आप ही फूल के ऊपर आ जाएगा। ये देखिए कितने अच्छे से ये फूल गया है और ऐसे ही हमने इसको गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। और यहाँ देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। हमारे जो गुलगुले बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। आप ध्यान रखिएगा कि इसको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना, नहीं तो ये जल जाएगा ऊपर से और अंदर से कच्चा रह जाएगा। हमारे जो गुलगुले हैं बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इनको हमने तेल से बाहर निकाल देना है। उसके बाद हमने लग जाना है टिक्की बनाने में। तो यहाँ पे जो हमारा आलू है वो अच्छे से ठंडा हो चुका है, इसको हमने अच्छे से फोड़ लेना है। इसके अंदर मैं चार चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ, आप इसके अंदर अरारोट भी डाल सकते हो। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और अच्छे से इसको मैश करते हुए हमने एक डो की तरह इसको बना लेना है। यहाँ देखिए बिल्कुल ऐसे ही बना लेना है। हाथ को बिल्कुल अच्छे से क्लीन कर लेना, हाथ के ऊपर हल्का हल्का तेल लगा लो या फिर हल्का हल्का पानी, और इसको बिल्कुल टिक्की के रूप में ऐसे बना लेना है।
उसके बाद हल्का हल्का गरम तेल में हमने इसको डीप फ्राई कर देना है। इसको भी हमने मीडियम गरम तेल में ही फ्राई करना है और इसको गोल्डन क्रिस्पी होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। साथ साथ मैं यहाँ पे दही फेंट रही हूँ क्योंकि टिक्की के ऊपर डालने के लिए। और यहाँ जो हमारी टिक्कियाँ बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, देखिए बिल्कुल गोल्डन क्रिस्पी फ्राई हुई हैं। इनको तेल से बाहर निकाल देंगे। ये देखिए कितनी क्रिस्पी फ्राई हुई हैं। इनको हमने एक प्लेट में निकाल लेना है। चम्मच की मदद से कट कर देना है ताकि खाने में आसानी होती है। और जो हमने दही और चीनी फेंट के रखा था उसके ऊपर डाल देना है। हरी चटनी जो हमने पीस के रखी थी वो ऊपर से डाल देना है। उसके बाद मीठी वाली चटनी डाल देना है। इसकी रेसिपी मैंने अपलोड कर रखी है, अगर आपने अभी तक इसकी रेसिपी नहीं देखी तो जाके देख लीजिए। ऊपर से मैंने थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। थोड़ा सा बारीक वाली नमकीन डाल देना। और ये हमारी aloo tikki chaat बनकर तैयार है, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी बनी थी। रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो aloo tikki chaat हमारी बनकर रेडी है। हमारा गुलगुला भी अच्छे से बन गया है। ये देखिए कितने अच्छे से जाली अंदर आया है। ये देखिए सारी चीज़ें मैंने फटाफट से बना दी। फिर इफ्तारी का टाइम हो गया, सबने बैठ के आराम से इफ्तारी की। उसके बाद आपने कमेंट किया था कि आप अपना ईद का कपड़ा दिखाओ, तो मैं यहाँ पे जो ईद के कपड़े लेके आई थी वो यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे मैं ब्लैक कलर का नायरा कट सूट लेके आई थी। इस ईद पे ये बहुत ही ट्रेंड में चल रहा था नायरा कट सूट। जिस भी शॉप पे मैं जा रही थी, जो भी ईद के कपड़े खरीदने आ रहे थे या ऐसे भी आ रहे थे, वो नायरा कट सूट ही देखने के लिए बोल रहे थे। तो मैंने सोचा कि मैं भी यही ट्राई करती हूँ। तो मैंने बहुत सारे कलर देखे, लेकिन ये ब्लैक वाला बहुत ही अच्छा लगा। इसके नेक पे फुल कढ़ाई है, मतलब कॉटन का था, बहुत ही अच्छा था, कंफर्टेबल था इस गर्मी के लिए। और बाजू पे भी हल्का हल्का लेस लगा हुआ था, साइड में लेस लगे हुए थे। और ये हल्का सा चुन्नट था, मतलब सूट की तरह ही था, हल्का सा बीच में चुन्नट दे दिया था कि गाउन की तरह लगे बिल्कुल। गर्मी के हिसाब से ईद पे पहनने के लिए बहुत ही अच्छा था, तो इसलिए मैंने ये लिया। वहाँ पर मैंने ट्राई करके देखा, बहुत ही सुंदर लग रहा था, तो मैंने यही पसंद किया। इसमें का एक ग्रीन कलर और भी था। नायरा कट सूट के साथ मिल जाता है आपको ये पैंट, जो कि बहुत ही कंफर्टेबल था ये भी पहनने में। नीचे हल्का हल्का पतला पतला लेस दिया हुआ था। उसके साथ मिली थी मेरे को ये चुन्नी, बहुत ही हल्की थी, थोड़े से पतले पतले लेस लगे हुए थे। ये देखिए जो सूट में लगा हुआ सेम लेस चुन्नी में भी और पैंट में भी लगा हुआ था। और उसके साथ दो लटकन लगे हुए थे दोनों किनारे पे। और उस सूट के साथ मैंने मैचिंग की ये चूड़ियाँ ली थी, जो मुझे बहुत अच्छी लगी थी। साइड साइड में मैंने ये गोल्डन कलर की वो नग वाले कड़े लगवाए थे और बीच में मैंने वेलवेट वाली चूड़ियाँ लगवाई थी, दो दर्जन और चार कड़े दोनों साइड में। बहुत ही अच्छा लग रहा था सूट के ऊपर पहनने के बाद और भी अच्छा लगेगा। उसके साथ मैंने ख़रीदी थी दो लिपस्टिक। पहली वाली तो मैंने डेली यूज़ के लिए ख़रीदी थी, बहुत ही लाइट इसका कलर था और शाइन दे रहा था, तो डेली आप इसे यूज़ कर सकते हो। ये देखिए कैमरे में आपको दिख रहा होगा, बहुत ही अच्छा कलर था। दूसरी मैंने मैट लिपस्टिक खरीदी थी, कितना भी खाना खाओ ये छूटता नहीं है, पार्टी वगैरह में आप लगा सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना।